Hello learners, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjita and आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसी सिचुएशन के बारे में जो कि हो सकता है किसी भी मैरिड कपल की लाइफ में आ सकती है, जहां पे अगर आपका पति या आपकी पत्नी बिना किसी रीजन के, बिना किसी जस्टिफाइड कॉज के अगर आपको छोड़ के चले गए हैं बिना किसी रीजन के, तो ऐसे में आप वहां पे क्या कर सकते हैं, आपके पास वहां पे क्या रेमेडी अवेलेबल है, ये आज के इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे। Now before we start with the session, please make sure अगर आपने अभी तक आ, हमारे मेरे साथ टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम पे कनेक्ट नहीं किया है तो जल्दी से कनेक्ट कर लीजिए। टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम की यूजर आईडीज यहाँ पे मेंशन्ड हैं, इनको सर्च करके you can connect with me on both the social media platforms. Plus StudyIQ के खुद के Judiciary के कोर्सेज भी हैं जो कि आपको ऑफर किए जा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार चार सौ निन्यानवे के प्राइस में। तो एक बार सेशन के एंड में मैं आपको दिखा दूंगी कि आपको कोर्सेज में क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, कैसे आप कोर्स को परचेज कर सकते हैं एंड कैसे इतनी कम प्राइस में पूरा कोर्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो देखिए, जिस रेमेडी के बारे में मैं बात कर रही हूं कि अगर किसी भी पति या पत्नी के साथ ऐसा होता है कि आपके स्पाउस आपको बिना किसी रीजन के छोड़ के चले गए हैं, तो वहां पे जो रेमेडी आपके पास अवेलेबल है वो है section 9 of Hindu marriage act, जो कि रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights के बारे में बात करता है। ठीक है, रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights का बेसिकली मतलब ये है कि एक मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप जो होती है, एक जो शादीशुदा रिश्ता होता है जिसमें हस्बैंड वाइफ के म्यूचुअली कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज, कुछ ड्यूटीज, कुछ राइट्स वगैरह होते हैं, उसमें से अगर कोई भी एक स्पाउस वॉकआउट कर जाए या छोड़ के चला जाए, तो ये एक लीगल रेमेडी, लॉ में एक रेमेडी ये बनाई गई है कि कैसे उस शादीशुदा रिश्ते को वापस से रिक्रिएट किया जा सकता है, कैसे उसे वापस से ठीक किया जा सकता है। तो section 9 में आपको वही बताया गया है कि अगर आपका हस्बैंड या वाइफ बिना किसी रीजन के, बिना किसी एक्सक्यूज के आपकी सोसाइटी से विड्रॉ कर ले, सोसाइटी का मतलब यहाँ पे वो रहने वाली सोसाइटी, घर वाली सोसाइटी की बात नहीं हो रही है, सोसाइटी का यहाँ पे मतलब है कि जो आपस में आपका मैरिटल रिलेशनशिप था, जहां पे आप साथ में रह रहे थे, कोहैबिट कर रहे थे, उसमें से अगर एक पर्सन वॉकआउट कर, कर जाता है तो जो अग्रीव्ड पार्टी है वो पिटिशन फाइल कर सकती है रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights की, कहां पे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अं-, अंदर में। एंड अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि हाँ भाई आपकी इस पिटिशन में सारी बातें सही हैं, यानी आपने सामने वाले को कोई रीजन नहीं दिया कि वो आपको छोड़ के जाए, आपने सामने वाले को कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं दी, बिना किसी रीजन के वो आपको छोड़ के चले गए हैं, तो ऐसे में कोर्ट क्या करेगा, एक restitution of decree, restitution of conjugal rights की जो डिक्री है वो वहां पे पास कर देगा। अब देखिए, इस सेक्शन में एक और पॉइंट बताया गया है जो कि इसके एक्सप्लेनेशन क्लॉज में है, which says कि देखिए सामने वाले के पास रीजनेबल एक्सक्यूज है कि नहीं है आपको छोड़ के जाने का, ये एक सब्जेक्टिव चीज है। मतलब सामने वाला आपको छोड़ के गया है, हो सकता है उसके पास कोई वैलिड रीजन हो, हो सकता है उसके पास कोई भी वैलिड रीजन ना हो। तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि भाई जो भी स्पाउस छोड़ के गया है, जो भी उस मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप से वॉकआउट करके गया है, कोर्ट बेसिकली उस पर्सन से पूछेगा कि भाई आपका जो स्पाउस है, हस्बैंड या वाइफ है, वो यहाँ पे आके पिटिशन लगा रहे हैं section 9 की, जहां पे वो आपके शादी के रिश्ते को वापस से रिज्यूम करना चाहते हैं, वापस से वो आपको घर वापस लेके आना चाहते हैं एंड आप जो है वो छोड़ के उनको यहाँ पे चले गए हैं। तो आपके पास क्या रीजन था यहाँ पे छोड़ के जाने का, आपके पास क्या कोई रीजनेबल एक्सक्यूज या रीजन है? तो ये उसी पार्टी को प्रूव करना पड़ेगा जो कि यहाँ पे विड्रॉ करके गई है, यानी कि जो कि जो पार्टी यहाँ पे छोड़ के गई है उनको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आपके पास क्या रीजन था अपने हस्बैंड या वाइफ को छोड़ के जाने का। अब देखिए ये रीजन बहुत से रीजंस हो सकते हैं। अगर सामने वाले के पास कोई वैलिड रीजन था, कोई रीजनेबल एक्सक्यूज था आ, आपको छोड़ के जाने का, तो तो ठीक है, तो कोर्ट विल अंडरस्टैंड वहां पे एंड कोर्ट फिर आपको आ, जो है वो फोर्स नहीं करेगा कि आप वापस से उस शादीशुदा रिश्ते में वापस जाएं, या फिर कोर्ट आपके स्पाउस को section 9 की डिक्री जो है वो पास करके नहीं देगा, ठीक है। लेकिन अगर सामने वाले पर्सन ने, यानी जो section 9 की रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights की डिक्री फाइल कर रहा है, जो पिटिशनर है यहाँ पे, अगर उसके पार्ट पे सीरियसली कोई ऐसा एक्ट था, कोई चीज उन्होंने ऐसी की है जिसकी वजह से आपका उनके साथ रहना प्रॉब्लमैटिक हो गया है, यानी आपके पास एक वैलिड रीजन है उनको छोड़ के जाने का, वो आप कोर्ट में बता सकते हैं और कोर्ट फिर आपको फोर्स नहीं कर सकता वापस जाके रहने के लिए। अब देखिए रीजनेबल रीजंस बहुत से हो सकते हैं। सामने वाले ने आपके साथ क्रुएल्टी की है, सामने वाला इंपॉर्टेंट है, यानी कि वो सेक्सुअल रिलेशनशिप्स बनाने के लिए केपेबल नहीं है, आपको दहेज की डिमांड के लिए परेशान किया गया है, आप पे फॉल्स एक्यूजेशन लगाए गए हैं कि आप कैरेक्टरलेस हैं या फिर आपका किसी और के साथ चक्कर चल रहा है, सामने वाला आपके साथ ठीक तरीके से रहने को तैयार नहीं है, ऐसी कोई भी दिक्कत अगर आपको आ रही है तो आप कोर्ट में जाके बोल सकते हैं कि भाई मैं ऐसे ही बिना किसी रीजन के अपने स्पाउस को छोड़ के नहीं आई हूं या आया हूं, मेरे पास एक वैलिड रीजन है। अगर वैलिड रीजन है तो तो सही है, अदरवाइज कोर्ट आपके हस्बैंड के या वाइफ के फेवर में section 9 की डिक्री पास करके आपको बोलेगा कि आपको वापस जाना पड़ेगा, वापस से आपको कोहैबिट करना पड़ेगा। तो section 9 के बेसिकली एसेंशियल एलिमेंट्स क्या हैं कि देखिए पहले तो एक हस्बैंड वाइफ हो जिनके बीच में एक लीगल, एक वैलिड शादी एग्जिस्ट कर रही थी। अब एक हस्बैंड या वाइफ में से किसी भी एक पर्सन ने क्या किया है, वो सामने वाले स्पाउस को छोड़ के चला गया है बिना किसी रीजन के, बिना किसी एक्सक्यूज के, एंड दूसरा जो स्पाउस है वो आपको वापस घर लेके आना चाहता है, वो वापस से उस मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप में जाना चाहता है और उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिसकी वजह से आपको घर छोड़ के जाना पड़ा या आपको शादीशुदा रिश्ते से वॉकआउट करना पड़ा। तो ये सारी चीजें अगर मौजूद हैं तो कोर्ट वहां पे क्या करेगा, कोर्ट वहां पे आपको रेस्टिट्यूशन ऑफ conjugal rights की डिक्री पास कर देगा, यानी कि कोर्ट उस स्पाउस को बोलेगा कि आप वापस जाइए और हस्बैंड या वाइफ के साथ वापस से जाके रहिए। तो ये जो section 9 की पिटिशन है restitution of conjugal rights की, ये कोई भी फाइल कर सकता है, हस्बैंड या वाइफ में से कोई सी भी पार्टी फाइल कर सकती है जिसको भी अबैंडन किया गया है, जिसको भी छोड़ा गया है। एंड अगर जिस भी पार्टी को छोड़ा गया है वो वापस से अपने शादीशुदा रिश्ते को एक मौका देना चाहते हैं, वो एक चांस देना चाहते हैं, ठीक है, वापस से उस मैरिटल रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, तो कोई सी भी पार्टी जो है वो यहाँ पे section 9 के अंदर में पिटिशन फाइल कर सकती है। अब देखिए इसका रीजन क्या है, मतलब बहुत लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता है कि भाई हस्बैंड वाइफ ठीक है रह रहे हैं, हस्बैंड या वाइफ में से कोई भी एक पर्सन छोड़ के चला गया, इससे कोर्ट को क्या लेना देना है, इससे लॉ को क्यों लेना क्या लेना देना है? भाई वो सामने वाला पर्सन छोड़ के गया, आप जाने दीजिए उसको, वो नहीं रहना चाह रहा होगा, उसके पास होगा कोई रीजन, भले वो एक वैलिड रीजन ना हो। देखिए इंडिया में स्पेशली जब हम हिंदू मैरिज की बात करते हैं, हिंदू मैरिज एक सेक्रेड चीज मानी जाती है, एक सेक्रेड यूनियन यहाँ पे माना जाता है। तो कोर्ट को या लॉ को ऐसा लगता है कि भाई अगर सामने वाला बिना किसी रीजन के उस शादी के रिश्ते को खत्म कर रहा है, तोड़ रहा है, ऐसे में एक लीगल रेमेडी आपके पास होनी चाहिए कि उस शादी के रिश्ते को वापस से कैसे ठीक किया जा सकता है, पार्टीज को वापस से कैसे साथ में लाया जा सकता है। तो रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुनल राइट एक रेमेडी है आपकी, जहां पे अगर किसी भी हस्बैंड या वाइफ को अबैंडन किया गया है, छोड़ा गया है, वो फिर भी अपने उस रिश्ते को एक चांस देना चाहते हैं, एक मौका देना चाहते हैं वापस से you know वापस से रिलेशनशिप को रिज्यूम करने का, तो लॉ में उनको ये रेमेडी बेसिकली प्रोवाइड की गई है कि भाई आप सामने वाले पर्सन को वापस घर आने के लिए, वापस से उस मैरिटल रिलेशनशिप में आने के लिए बोल सकते हैं, अपने शादी के रिलेशनशिप को एक और चांस देके। अब देखिए section 9 में जिस तरीके की बात की जा रही है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि एक हस्बैंड वाइफ छोड़ के जा रहा है, अब आप section 9 की डिग्री पास करके रेस्टिट्यूशन की उस हस्बैंड वाइफ को वापस से मजबूर कर रहे हो कि नहीं आपके पास तो कोई वैलिड रीजन नहीं था छोड़ के जाने का, आप तो देखिए वापस जाइए अपने स्पाउस के पास रहने के लिए। तो इस चीज के चलते हुए, इस रीजन के चलते हुए section 9 को कॉन्स्टिट्यूशनली चैलेंज भी किया गया था, ये बोलते हुए कि भाई ये आर्टिकल 21 का वायलेशन है, ठीक है, ये right to life and liberty का वायलेशन है। भाई मेरी लाइफ है, मेरी लिबर्टी है, मुझे नहीं रहना मेरे हस्बैंड या वाइफ के पास, भले ही मेरे पास कोई वैलिड रीजन या एक्सक्यूज ना हो कि मुझे क्यों नहीं रहना उनके साथ, आप मुझे फोर्स क्यों कर रहे हो कि मैं वापस जाऊं हस्बैंड या वाइफ के पास, ठीक है। तो इस चीज को चैलेंज किया गया था सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार चड्डा के केस में, 1984 का केस है यहाँ का, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो कोर्ट ने इस केस में यही चीज बोली कि देखिए यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हम फोर्स कर रहे हैं सामने वाले पर्सन को, बट अगर कोर्ट के इंटरवीन करने से, लॉ के इंटरवीन करने से किसी शादीशुदा रिश्ते को टूटने से बचाया जा सकता है, ठीक है। बेवजह अगर एक पार्टी जो है वो किसी भी शादीशुदा रिश्ते को खत्म करने की कोशिश कर रही है तो ये एक चीज जो है वो अलाउ नहीं की जा सकती है। Section 9 किसी को फोर्स नहीं कर रहा है, ये सिर्फ एक एक तरीका है, एक रिसोर्ट है जहां पे हम हस्बैंड वाइफ को वापस से साथ में लेके आ सकते हैं। तो इस केस में भी कोर्ट ने बेसिकली जो रिस्पोंडेंट था, यानी जो पार्टी अबैंडन करके गई थी, छोड़ के गई थी, उसको यही बोला था कोर्ट ने कि भाई आपके पास क्योंकि कोई भी वैलिड रीजनेबल रीजन नहीं है अपने स्पाउस को छोड़ के जाने का, तो आप वापस जाके अपने स्पाउस के साथ यहाँ पे कोहैबिट करिए, यानी कि रहिए। तो कोर्ट ने यहाँ पे वही बोला कि अगर कोर्ट के डिक्री पास करने के बाद भी, यानी कि आपको बोला गया है आपको वापस जाके रहना है अपने स्पाउस के साथ, ठीक है, restitution of conjugal rights की डिक्री अगर पास की गई है, उसके बाद भी आप वापस नहीं जा रहे हो, अपने मैट्रिमोनियल रिलेशनशिप को वापस से रिज्यूम नहीं कर रहे हो, तो ऐसे में सामने वाली पार्टी, देखिए सामने वाली पार्टी ने अपनी तरफ से सारी कोशिश करके देख ली, ठीक है, आप उनको बिना किसी रीजन के छोड़ के गए, उन्होंने कुछ नहीं किया, वो कोर्ट गए, उन्होंने section 9 की पिटिशन फाइल की आपको वापस लेके आने के लिए। अब कोर्ट ने उनके फेवर में डिसीजन भी सुना दिया, यानी आपको बोला भी है वापस जाने के लिए, अब आप फिर भी अगर वापस नहीं जा रहे हैं तो ये क्या बन जाता है, एक ग्राउंड ऑफ डिवोर्स भी बन सकता है। यानी अगर एक साल का समय हो चुका है, एक साल या एक साल से ज्यादा का समय हो चुका है और आप अभी भी वापस नहीं गए हैं कोर्ट के बोलने के बाद भी, तो अब सामने वाली क्या पार्टी कर, कर सकती है, सेक्शन 13 के हिसाब से अब वो आपसे मांगेगी डिवोर्स कि भाई मैंने आपको वापस लाने की कोशिश कर ली, अब आप अभी भी वापस नहीं आ रहे हैं, तो अब मुझे सेक्शन 13 के अंदर में क्या करिए, डिवोर्स दे दीजिए। So guys that's all in this particular video. I hope session section 9 आपको समझ में आया होगा, सेशन आपको पूरी तरीके से क्लियर हुआ होगा। अगर किसी के कुछ डाउट्स हैं या कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। Now like I said towards the start of the video कि मैं एक बार आपको कोर्स खोल के दिखा देती हूँ। तो देखिए ये है StudyIQ Judiciary की वेबसाइट, जिसमें आपके सारे स्टेट्स के कोर्सेज अवेलेबल हैं। आपको कोर्स परचेज करने के लिए कुछ नहीं करना है। जैसे कि Uttar Pradesh का कोर्स है, इसमें आप देखो कोर्स में आपको सारी चीजें अवेलेबल हैं, major laws, minor laws, local laws, आपके Judiciary के पास्ट ईयर के क्वेश्चंस, Prelims की test series, judgement writing, mains answer writing, GK, current affairs, ये सारी चीजें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं कोर्स के अंदर। सिर्फ आपको यहाँ पे बाय नाउ ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे मेरा डिस्काउंट कोड लगाना है, offer code that is ARJ, ठीक है। ये डिस्काउंट कोड जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे आपको 10,499 में पूरा कोर्स मिल जाएगा, यानी इतने से कम प्राइस में आपकी पूरी Prelims एंड Mains की तैयारी एकदम बढ़िया तरीके से हो जाएगी। Plus we have test series also available. Punjab, Chhattisgarh, UP तीनों की Test Series भी है हमारे पास। तो आ, Punjab एंड Chhattisgarh की Test Series 499 की है, जिसमें आपको पांच पांच टेस्ट दिए जाएंगे। एंड यूपी की Test Series 999 की है, क्योंकि उसमें दो पेपर्स आपको मिलेंगे, लॉ का, जीके का सेपरेट, उसमें भी पांच टेस्ट आपको दिए जाएंगे। बस ये Test Series परचेज करते टाइम भी you can use my code ARJ, ताकि इन्हीं प्राइजेस में आपको Test Series भी एक्सेसिबल हो जाए। So guys, with that we come to the end of the session. Thank you so much for watching. अगर सेशन आपको अच्छा लगा so don't forget to like it, share it, and channel को अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी Subscribe कर लीजिए। Thank you so much, all the best for your preparation, bye bye.